बॉलीवुड में ऐसे कई एक्ट एक्ट्रेसस हैं, जो आज काफी पॉपुलर हैं। हाला कि उनकी लाइफ में एक वक्त ऐसा भी रहा, जब उन्हें फिल्मों में आने और करिया बनाने के लिए बतोर बैक्प्राउंड डांसर भी काम करना पड़ा। इनमें फिल्म सिंगम की एक्ट्रेस काजल अगरवाल से लेकर दिया मिर्जा, फरा खान, सरोज खान, रेमो डिसूजा, शाहिद कपूर, अर्शद बारसी, देजी शाह, नीतु चंद्रा और साजिद खान जैसे कई सेलेब्स शामिल हैं। इस पैकेज में हम बता रहे हैं बॉलीवुड के कुछ ऐसे ही सेलेब्स को, जिन्होंने करिया की शुरुआ थी बतौर बैक्प्राउंड डासन की। काजल अगरवाल फिल्म सिंगम से बॉलीवुड में बतौर एक्ट्रेस डेब्यू करने वाली काजल अगरवाल इस से पहले 2004 में आई फिल्म क्यूं हो गया ना के गाने उलजुने में एश्वरिया के साथ नजर आई थी। हाला कि इस गाने में वो बतौर बैक्प्राउंड डांसर थी जिसकी वजह से किसी ने उन्हें नोटस भी नहीं किया। देजी शाह एक ट्रेस बनने से पहले देजी भी बैक्प्राउंड डांसर रही है। साल 2003 में आई सल्मान खान की फिल्म तेरे नाम में वे बतौर बैक्प्राउंड डांसर नजर आई थी। देजी ने अपने करिया की शुरुआत कोरियोग्राफ अगनेश आचार्य की एससिटेंट के तौर पर की थी। देजी पर सल्मान की नजर 2005 में आई मैंने प्यार क्यूं किया की शुटिंट के दौरान पड़ी थी।